हाई व्यूटिफुल पीपल और आज हम लोग बात करेंगे किड़नी स्टोन के बारे में किड़नी स्टोन यानि की पत्री पेहद ही पेंफुल होता है कई लोगों को ये दर्द इतना जादा होता है कि लोग इसे बच्चे को जर्म देने से ज़ादा दर्द से भरा मानते हैं ये पेन कभी भी कहीं भी और बहुत तेजी से हो सकता है आपको किड्नी स्टोन है या नहीं इस बात किप साइंस और डी में ज़लक जाते हैं अगर आप उन लक्षनों पे जान दें जब भी किसी को किड्नी स्टोन होता है तो उसे वो दर्द लोर अब्डॉमेन यानी की पेट के निचले हस्से में होता है तो कि ये पेट के निचले हस्से में होता है इस वज़े से कई बारी से दूसरी बिमारियों से कन्फ्यूस्ट कर बैठते हैं आईए हम आपके साथ शेयर करें वो reasons, वो signs और symptoms जिससे आपको पता चले कि ये kidney stones ही हैं इसके पहले हम बात करेंगे kidney stones यानि की पत्री है क्या पत्री तर असल आपकी body में बहुत सारे खनीश पदार्थों यानि की minerals और salt यानि की नमक जो की calcium, uric acid और generally hard चीदों से बना हुआ होता है जब आपकी body में proper पानी की मात्रा नहीं जाती यानि की dehydration होता है तो kidney में ये minerals और salt जम जाते हैं और फिर ये stones का रूप ले लेते हैं जब आप proper मात्रा में पानी नहीं पीते तो उस वज़े से आपका urine काफी concentrated यानि की गाढ़ा होता है जिसमें mineral की मात्रा जादा होती है और फिर आपकी body में kidney stones बनने शुरू हो जाते हैं kidney stone का size छोटे से लेकर बढ़ा तक हो सकता है कई बार ये urinary track से पास होकर बाहर भी निकलाता है मगर अगर ये size में बड़े हो तो इन्हें निकालने के लिए आपको surgery तक करनी पड़ सकती है kidney stone होने का एक और लक्षन है कि आपको continuously back में, page में और side के में भी दर्द होता रहता है kidney में बना हुआ ये stone एक blockage के तरह काम करता है जिसका pressure kidney पर पड़ता है और kidney ये signal आपके brain को भेशता है इस वज़े से जिस भी इन्सान को kidney stone हो उसे back में, ribs के नीचे और sides में भी काफी जादा pain महसूस होता है इसका एक और बहुत बड़ा symptom ये है कि जब भी आप urination यानि सी toilet कर रहे होते हैं तो आपको बहुत जादा pain महसूस होता है urination के दारान ये pain आपको इसलिए महसूस होता है क्योंकि stone आपके urator और bladder के joint पर पहुँच जाते हैं मगर बाहर नहीं निकल पाते कई बार महिलाओं में especially इस pain को urinary tract infection से confused कर बैठते हैं इसका एक और reason है जब आपके urine का color pale yellow यानि कि हलका पीला ना होकर yellow ना होकर red, pink या brown हो red, pink या brown color या blood में spot हो अगर आप मिले तो आप immediately doctor को visit करें kidney stone में कई बार आप लू जा रहे होते हैं क्योंकि बड़े stones आपके urator के पास फस जाते हैं जिस वज़े से आपका urine block हो जाता है इस वज़े से आपको urine के लिए कई बार लू भागना पड़ सकता है kidney stone में nausea और vomiting जैसी feeling का आना भी बहुत ही common है ये तो हो गई kidney stone के बारे में बात अब आईए बात करते हैं कि किस तरह इस stone से आप लिजात पा सकते हैं as I said before kidney stone का size vary करता है वो भी छोटे से लेकर बढ़ेता है क्योंकि हमने बताया कि kidney stone बनने के पीछे का सबसे बड़ा reason है आपकी बाड़ी में dehydration तो इसकी remedy के लिए आप अपनी बाड़ी में proper fluid की मात्रा को maintain रखें इसके लिए आप लगातार अपनी बाड़ी को liquid provide जबते रहें ताकि आपकी बाड़ी के अंदर बना हुआ waste material, urination और sweat के थूँ बाहर निकल आए इसके अलावा कुछ natural तरीके हैं जिनसे भी आप stones से निजाद पा सकते हैं As I said before, kidney stone को अपनी बाड़ी से बाहर निकालने के लिए आपको कम से कम 8-10 glass पानी रोज पीना चाहिए जिस वज़े से dehydration की problem नहीं होगी और आप better feel करेंगे दूसरा है कि आप अपने खाने में lemon juice यानि की नीमू के रस को add करें lemon में citrate होता है यह कैसा chemical है जो calcium stones के बनने को रोपता है citrate in fact आपके छोटे kidney stones को को भी तोड़ता है इस वज़े से यह urination के दौरान आपके शरीर से बाहर निकल जाते हैं इस वज़े से आप lemon juice यानि की नीमू के रस का इस्तमाल अपने खाने में regular करीके से करें किसरा है तुलसी का juice तुलसी में acetic acid होता है acetic acid जो आपके kidney stones को breakdown करता है और आपके pain को भी रोपता है इसके अलावा basil juice यानि की तुलसी के रस में nutrients भड़े पड़े होते हैं मौजूद antioxidants और anti-inflammatory agents आपकी kidney का health अच्छा maintain करते हैं basil का juice यानि की तुलसी के रस के लिए आप उनका चाय या काढ़ा बना कर पी सकते हैं इसके अलावा आप apple cider vinegar को भी अपने खाने में इस्तिमाल करें इसमें मौजूद acetic acid भी आपके kidney stone को तोड़ने में मदद करता है अनार का juice भी इस मामले में आपकी काफी मदद करता है अनार का juice आपको तभी लेना चाहिए जब आपको प्रेस्टर या फिर ब्लड प्रेशर मेडिकेशन आप ना ले रहे हो या फिर आपके लीवर के लिए भी कुछ मेडिकेशन चल रहे हो वेल इनिशली इन टेमेडी से आप अपने स्टोन लेवल को बॉड़ी भी कर सकते हैं अगर के बाद भी अगर आपको 6 हफ्ते आउसके जादा से उरिनेशन में प्राबलम हो रही है या आपको कोई भी लक्षन किड्मी स्टोन की तरह इशारा करते हुए दिखे तो डेफिन झाल